मत्रा चाता चेत्र के गाम लाडपुर में बिक्रम सींग अधाना भोजी फुत्र बलराम सींग हुए सहीद बिक्रम सींग अधाना रविवार की रात्री को जम्मु कस्मीर के पुलवाना गाउं में आतंकियों के साथ हुई गोली बारी में सहीद हो गया पूरे गाउं एवं परिवाज जन्यों में सोक की लहर हम आपको बता दे कि छाता चित के गाउं लाड़पुर में बिक्रम सींग अधाना लगवग 5 साल पहले अपने पूरे होसले के साथ फौज में भरती हुए थे पूरा परवार फौज में नोकरी लगने के करण खुस था लेकिन आज आतंकियों से लुहा लेते हुए बिक्रम सींग अधाना मात्र भूबी की गोद में सो गया बिक्रम सींग के पिताजी का नाम बलराम सींग है इनकी माता का नाम केसांती देवी एवं पत्नी का नाम रचना जो परमत्रे की रहने वाली है उनका एक पुत्र भी है जो लगवग मात्र दो साल का है पुत्र की तवियत खराब है जो मत्रा के एक निजी हॉस्पीटल में भर्ती कराया गया है दूसरा बच्चा उनकी पत्नी के गर्व में है बिक्रम सींग दो भाई है दूसरे भाई का नाम रहतास है जब आज घर वालों को पता चला कि उनका बेटा आतंक्यों से लोहा लेते हुए सहीध हो गया है तो उनके पैरों के नीचे से जमीन ही किसक गई उनका पूरे परिवार का रो रोकर बुराहाल है और बिक्रम सींग अधाना के पार्तिव सरीर के अंतिम दर्सन करने के लिए गाउं में जन सेलाब उमड रहा है गाउं के जगे जगे चौराओं पर लोगों की भीट लगी हुई है आज पूरा गाउं बिक्रम सींग फोजी की ही बात कर रहा है और जब मीडिया ने उनके बारे में पूछा तो लोगों ने कहा कि वे बहुत ही सुसील सुभाब का लड़का था हम यहां पर आपको दिखाएं जा रहे हैं कि जगे जगे पर यहां लोग उसी कि आज चर्चा कर रहे हैं हम उनसे बात करेंगे कि आखिर बिक्रम सींग अधाना का विवार कैसा था और कैसे थे बिक्रम सींग अधाना और उसके जाने का आज हमें पूरा दुख है बिक्रम फोजी इसी बारत तारिक की चुटी से घर अपनी डूटी पर गए है उनके माता पिता को क्या पता था कि उनका लाल किस हाल में उनके घर लोट कर आएगा बिक्रम सिंग अधाना का पार्तिव सरी करीब कल नौ बजे गाउं में लाया जाएगा आपका बती जाएगा तो आप अपने बती जी के बारे में किस वता है बतारें बहुत अच्छा लड़का था और इसके मतलब गरीब लड़का बच्चा है ऐसा बहुत बड़े घर करना ब इस बीर सपूत के जजवे को हम तह दिल से सलाम करते हैं